आज की दास्तां है उस Rustam E Hind शेरे पंजाब Kikkar Singh Pehalwan की, जिसके बारे में मशहूर था कि वह पेड़ों को जड़ों के समेत उखाड़ देते थे। Kikkar Singh Pehalwan का जन्म 13 जनवरी सन 1857 को पिता श्री जवाला सिंह संधू और माता साहिब कौर के परिवार में हुआ था। कीकर सिंह के पिता जवाला सिंह संधू भी अपने ज़माने में एक अच्छे पहलवान थे और वह चाहते थे कि उनका पुत्र भी बड़ा होकर एक अच्छा पहलवान बने। जैसे कि हर पिता चाहता है कि उसका पुत्र भी बड़ा होकर उसके नक्शे कदम पर चले। जवाला सिंह संधू भी चाहते थे कि उनका पुत्र बड़ा होकर एक अच्छा पहलवान बने और दुनिया में उनका नाम रोशन करे। जवाला सिंह संधू एक गरीब किसान थे। उनकी आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी कि पुत्र की पहलवानी का खर्च उठा सके। पिता जवाला सिंह संधू को इस बात का जरा भी अंदाज़ा नहीं था कि नन्हा बच्चा एक दिन बड़ा होकर इतना बड़ा और महाबलशाली पहलवान बनेगा जिसको देखने के लिए दुनिया मैदानों की तरफ भागी चली आएगी। लेकिन होनी को कुछ और ही मंजूर था। एक दिन अमृतसर में लुटेरे लूटपाट के मकसद से आए और अंग्रेज सैनिकों के साथ झड़प के बाद भाग निकले। लेकिन अंग्रेज सैनिकों ने वहां पर मौजूद जवाला सिंह संधू को शक के आधार पर पकड़ लिया और Lahore की सेंट्रल जेल में डाल दिया। कैद के दौरान जेल में अफसरों की बैरक को आग लग गई। अंग्रेज सैनिकों ने आग बुझाने के लिए कैदियों को बाहर निकाला। आग बुझाने के लिए जेल में मौजूद कुएं के पानी का इस्तेमाल करना था। पुराने ज़माने में कुओं का पानी बैल को जोड़कर निकाला जाता था। बदकिस्मती से जेल में बैल मौजूद नहीं था। उसी समय लंबे चौड़े ऊंचे कद का जवाला सिंह संधू बैल के स्थान पर लग गया और कुएं का पानी निकालने लगा। कुछ ही समय के पश्चात आग पर काबू पा लिया गया। जवाला सिंह संधू की इस बहादुरी से अंग्रेज सैनिक काफ़ी प्रसन्न हुए और जवाला सिंह संधू को 400 रुपये इनाम देकर सम्मानित किया और बाइज्जत बरी कर दिया गया। उस जमाने में 400 रुपये की बहुत कीमत हुआ करती थी। जवाला सिंह ने घर आकर सबसे पहले पशु और ज़मीन खरीदी और फिर शुरू हुआ Kikkar Singh Pehalwan का पालन पोषण। Kikkar Singh Pehalwan पूरी भैंस का दूध पी जाता था और किलो के हिसाब से मक्खन खा जाता था। कीकर सिंह पहलवानी के शुरुआती दिनों में पिता से ही पहलवानी सीखा करते थे। बाद में कीकर सिंह ने Lahore में बूटा लाहौरी Rustam E Hind को अपना गुरु धारण किया।
Kikkar Singh Pehalwan 5000 दंड बैठक लगाया करते थे और कुएं की मुंडेर पर खड़े होकर दोनों पैर दाएं और बाएं जमाकर रस्सी के साथ बंधी हुई बजनी बोरी को लगातार खींचते थे। बोरी का वजन लगभग 2.5 मन होता था, जो कुएं की तली में रहती थी। कीकर सिंह का असली नाम प्रेम सिंह संधू था, जो बाद में कीकर सिंह के नाम से प्रसिद्ध हुआ। पहलवान जी की लंबाई 6 फुट 6 इंच और कुश्ती के शुरुआती दिनों में पहलवान का वजन 121 किलो था, जो बाद में 162 किलो हो गया। पहलवान की लंबाई और बाजुओं की विशालता को देखकर लोग अचंभित रह जाते थे। Kikkar singh pehalwan की कमर इतनी बड़ी थी कि साधारण मानव उनकी कमर को अपने बाजुओं के लपेटे में नहीं ले सकता था। प्रेम सिंह संधू का नाम कीकर सिंह क्यों हो गया, आप लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा। प्रेम सिंह जब सुबह अखाड़े में जोर करने के लिए जाता तो अपने गुरुजी के लिए कीकर की दातुन ले जाया करता था। एक दिन गुरुजी ने कहा, प्रेम सिंह, जो तुम दातुन मेरे लिए लेके आए हो वह कच्ची दातुन है, जब बड़ी ऐसी दातुन लेके वापिस आ। गुरु की आज्ञा पाकर पहलवान भाग के गया और कीकर का पेड़ जड़ों के साथ उखाड़ कर ले आया। यह देखकर गुरुजी अचंभित रह गए और गुरुजी ने कहा, प्रेम सिंह, तुम तो कीकर के समान मजबूत और उपयोगी हो। आज से तुम्हारा नाम Kikkar singh pehalwan के रूप में जाना जाएगा। और तब से पहलवान प्रेम सिंह के बजाय Kikkar singh pehalwan के नाम से प्रसिद्ध हो गए। उस समय रियासतों के सभी राजा महाराजा कीकर सिंह को बहुत पसंद करते थे और समय समय पर पहलवान को कुश्ती प्रतियोगिताओं में आमंत्रित करते थे। कीकर सिंह उस समय की सभी रियासतों जोधपुर, दतिया, इंदौर, पटियाला और जम्मू कश्मीर आदि रियासतों के शाही निमंत्रण पर कुश्ती करने के लिए जाते थे। कीकर सिंह जम्मू कश्मीर के राजा के दरबारी पहलवान थे। कीकर सिंह की ताकत से प्रभावित होकर कश्मीर के राजा ने उन्हें महादेव के समान भी बताया था। इस जमाने में बहुत ही कम पहलवान थे जो कीकर सिंह के साथ कुश्ती करने की हिम्मत करते थे। कीकर सिंह ने अपने दौर के हर पहलवान को ललकारा, मगर कोई भी पहलवान उनकी चुनौती को स्वीकार न कर सका। पहलवान जी उस समय की सभी रियासतों के पहलवानों से कुश्ती लड़कर जीत चुके थे।
उस समय रियासतों के पहलवानों को आपस में कुश्ती कराकर मुकाबला कराया जाता था और Rustam E Hind के खिताब से नवाजा जाता था। आधुनिक युग की तरह वर्ल्ड चैंपियनशिप का ट्रेंड नहीं था और उस समय भारत के सबसे ताकतवर पहलवान को Rustam E Hind के खिताब से नवाजा जाता था। Kikkar singh pehalwan भी अपने समय के Rustam E Hind पहलवान थे। पहलवान जी ने अपने जीवन की अंतिम कुश्ती अपने चिर प्रतिद्वंदी और महाशक्तिशाली कल्लू पहलवान से लड़ी, क्योंकि कल्लू पहलवान ने कीकर पहलवान को चुनौती दी थी। Kikkar singh pehalwan उस समय कुश्ती से संन्यास ले चुके थे और आस्थमा की बीमारी से पीड़ित थे। फिर भी एक गुजरे जमाने का रुस्तम चुनौती को कैसे न स्वीकार करता। पहलवान जी ने कल्लू पहलवान की चुनौती को स्वीकार किया। ये मुकाबला दिल्ली के दरबार में दिसंबर 1911 को किंग जॉर्ज पंचम के राज्य अभिषेक के उपलक्ष्य में होना था। किंग जॉर्ज पंचम के राज्य अभिषेक का समय आ गया और दोनों पहलवानों में कड़ा मुकाबला हुआ। अंततः 2.5 घंटे की कुश्ती के बाद भी कोई निर्णायक फैसला ना हुआ और कुश्ती बराबरी पर छुड़ा दी गई। बाद में रेफरी ने अंकों के आधार पर कल्लू पहलवान को विजेता घोषित कर दिया। इस तरह कीकर पहलवान जीवन की पहली और अंतिम विवादित कुश्ती हार गया। Kikkar singh pehalwan की मृत्यु 18 फरवरी 1914 को पैतृक गांव Lahore में हुई। उस समय वहां के लोगों ने कीकर सिंह के सम्मान में एक मकबरा भी बनाया, जो अभी तक Lahore में मौजूद है। शायद Kikkar singh pehalwan अब pehalwani के दौर में इतिहास ही है, लेकिन जब भी pehalwani की बात होगी तो कीकर सिंह का नाम सम्मानपूर्वक लिया जाएगा।